दुबई रेगिस्तान में बसा एक ऐसा शहर जिसकी चकाचौंध से हर कोई हैरान हो जाता है। अचानक 16 अप्रैल को इस डिजर्ट सिटी में तेज बारिश शुरू हुई। ये बारिश इतनी ज़्यादा हुई कि थोड़ी ही देर में फ्लैश फ्लड आ गया। Airport, metro station, mall, roads, business institutions में बाढ़ का पानी घुस गया। स्कूल बंद कर दिए गए। सोशल मीडिया पर इसकी तस्वीरें और वीडियो वायरल हो रहे हैं। दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर पिछले 24 घंटे में 160 मिलीमीटर बारिश हुई, जो कि आमतौर पर 2 साल में होती है। ये अपने आप में एक बड़ा नेचुरल डिजास्टर है। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि यूएई में तूफान से क्या स्थिति हुई। यूनाइटेड अरब एमिरेट्स में 1949 के बाद से रिकॉर्ड पर सबसे भारी बारिश हुई। दुबई में केवल एक रात में 142 मिलीमीटर से अधिक बारिश हुई। आमतौर पर दुबई में एक एवरेज ईयर में लगभग 94.7 मिलीमीटर बारिश होती है। अल ऐन में 254 मिलीमीटर और फुजैरा में 145 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि वहां इस भारी बारिश के क्या कारण हैं। बताते हैं कि एक significant storm system Arabian peninsula में चला गया, जिससे क्षेत्र में एबनॉर्मल फॉर्म से हाई रेनफॉल हुई। यूएई में cloud seeding टेक्नोलॉजी का यूज किया गया, जिसमें बारिश को प्रेरित करने के लिए बादलों में सॉल्ट मिक्सचर को स्प्रे करना शामिल है। नेशनल मेट्रोलॉजिकल सेंटर के मेट्रोलॉजिस्ट ने तूफान से पहले 6 या 7 cloud seeding फ्लाइट्स आयोजित की थी। इस हैवी रेन में ग्लोबल वार्मिंग का भी योगदान माना जा रहा है, क्योंकि हाई टेम्परेचर से पानी का इवेपोरेशन बढ़ जाता है, जिससे वातावरण में अधिक नमी बनी रहती है। यूएई में पिछले 60 वर्षों में तापमान में लगभग 1.5 डिग्री सेल्सियस की वृद्धि देखी गई है। एल नीनो और ला नीना जैसे नेचुरल क्लाइमेट पैटर्न्स के प्रभाव के कारण इस स्पेसिफिक इवेंट को सीधे क्लाइमेट चेंज से जोड़ना चैलेंजिंग है, जो मौसम की एक्सट्रीम लिमिट को भी प्रभावित करता है। साइंटिस्ट का मानना है कि इस बारिश और फ्लड का मुख्य कारण cloud seeding है। तो आइए जानते हैं कि आखिरकार ये cloud seeding क्या है। Cloud seeding silver iodide crystal जैसे कणों को बादलों में डालकर आर्टिफिशियल फॉर्म से बारिश कराने की टेक्निक है। इसमें आमतौर पर एयरप्लेन शामिल होते हैं जो बादलों पर रसायनों का छिड़काव करते हैं ताकि स्मॉल पार्टिकल्स को बड़ी बारिश की बूंदों में कंडेंस किया जा सके, जो बारिश के रूप में गिरती हैं। चलिए एक नज़र डालते हैं कि भारी बारिश से बचने के लिए क्या किया जा सकता है। अधिक पानी की मात्रा को संभालने के लिए ड्रेनेज सिस्टम्स का अपग्रेड और एक्सपेंशन करना चाहिए। बिल्डिंग रेगुलेशंस को लागू करना, जिनके लिए मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस में फ्लड मिटिगेशन मेजर्स की आवश्यकता होती है। निवासियों के लिए क्लियर इमरजेंसी रिस्पॉन्स स्ट्रैटेजीज और कम्युनिकेशन प्लान स्टैब्लिश करना।
एब्जॉर्प्शन बढ़ाने और रन ऑफ को कम करने के लिए परमिएबल सरफेसेस और ग्रीन रूफ्स के उपयोग को बढ़ावा देना। अनइंटेंडेड कॉन्सिक्वेंसेस को कम करने के लिए cloud seeding ऑपरेशंस की केयरफुल मॉनिटरिंग करें और पॉसिबल फॉर्म से वेल एडजस्ट करना होगा। चलिए, ये थी important information regarding this topic और अब समय है इसी टॉपिक से रिलेटेड एक मेंस क्वेश्चन का। संयुक्त अरब अमीरात में रिकॉर्ड तोड़ बारिश में योगदान देने वाले कारकों पर चर्चा करें। Discuss the factors that contributed to the record-breaking rainfall in the United Arab Emirates. आप सभी अपना आंसर्स हमारे टेलीग्राम चैनल पर छोड़ सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है so kindly do it yet.